तो बालक BAISC GEOMETRY में हम लोग तीन पार्ट कवर कर चुके थे और ये जो है वीडियो बालक पार्ट फोर है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, आज का हमारा बालक क्या लक्ष्य होने वाला है, हम लोग बालक पैरेलल लाइन के बारे में पढ़ेंगे, है ना। पैरेलल लाइन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट देखेंगे पैरेलल लाइन पर, जो तुम पढ़े हुए हो, alternate interior angle, corresponding angle, इसको बिल्कुल बारीकी से समझेंगे, देखेंगे उस पर कैसे क्वेश्चंस आता है, प्रूफ देखेंगे कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल कैसे होता है। ये सारा बात आज के वीडियो में बालक हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। उसका फुल कॉन्सेप्ट विथ प्रूफ और कुछ बढ़िया बढ़िया बालक क्वेश्चन करेंगे जो कॉन्सेप्ट को और क्लियर कर देगा, है ना। क्वेश्चन प्रैक्टिस भी बालक इस पर हम लोग आज करने वाले हैं। तो स्टार्ट किया जाए बालक। सबसे पहले हम लोग सबसे पहले एक बार रिवाइज कर लिया जाए। ऑलरेडी हम लोग पैरेलल लाइन का बालक डेफिनेशन तो देख ही लिए हैं, पैरेलल लाइन का जो है डेफिनेशन तो बालक ऑलरेडी हम लोग देख लिए हैं। एक बार फिर से एक बार इसको रिकॉल कर लिया जाए कि डेफिनेशन था क्या। डेफिनेशन में बालक हम लोग देखे थे पैरेलल लाइन वाले में कि देखो, if two lines lies in the same plane, जैसे कि देखो ये एक लाइन है और ये एक लाइन है, ये दोनों सेम प्लेन पर है। सेम प्लेन कहने का मतलब देखो ये स्मार्ट बोर्ड का प्लेन है, इसी प्लेन पर ये दोनों लाइन है, मतलब कि सेम प्लेन पर हो। जैसे तुम्हारा पेज भी एक प्लेन हुआ, अगर तुम अपने पेज पर ड्रॉ करते हो एक लाइन और एक लाइन, तो तुम्हारा पेज एक प्लेन है और उसी प्लेन पर बालक अगर तुम ड्रॉ करते हो, दिख रहा है ना बालक अच्छे से, उसी प्लेन पर अगर तुम ड्रॉ करते हो, उसी प्लेन पर अगर ड्रॉ करते हो दो लाइन, इस तरीके से ड्रॉ करते हो बालक देखो, and do not intersect when produced on either side, then such line are said to be parallel to each other. कहने का मतलब ये है, ध्यान से समझना, कि अपने पेज पर, अपने कॉपी वाले पेज पर, यानी कि तुम्हारा पेज एक प्लेन हुआ, उस पर इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर रहे हो कि उसको इधर से बढ़ाया जाए, प्रोड्यूस किया जाए, या इस साइड से प्रोड्यूस किया जाए, वो कहीं मिले ना, कहीं एक दूसरे को इंटरसेक्ट ना करे, तो वैसे लाइन को हम लोग बालक पैरेलल लाइन बोलते हैं, है ना। वैसे लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं बालक, पैरेलल लाइन बोलते हैं। बड़ा सिंपल डेफिनेशन है, पहले भी डिस्कस हो चुका है, समझ गए ना, प्लेन का मतलब समझ गए। आगे देखो, ट्रांसवर्सल किसको बोलते हैं। देखो ऐसा लाइन जो दो या दो से ज्यादा स्ट्रेट लाइन को कट कर दे किसी दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पर, उसे बालक हम लोग ट्रांसवर्सल बोलते हैं। एक बार डेफिनेशन देख लिया जाए। A straight line which cuts two or more straight line at the distinct point. Distinct मतलब डिफरेंट बालक, है ना, डिफरेंट पॉइंट, अलग अलग पॉइंट पर अगर उसे कट कर दे, है ना, इज कॉल्ड ट्रांसवर्सल, उसको हम लोग ट्रांसवर्सल बोलेंगे। ये तो डेफिनेशन हुआ, इसको देखा जाए बालक, इसको समझा जाए और बढ़िया से। यहाँ पर देखो लेट कर लिया जाए बालक, ये एल लाइन है और ये एम लाइन है। रिकॉल कर लो कि लाइन को हम लोग बालक स्मॉल लेटर से डिनोट करते हैं, इसीलिए यहाँ पर हम स्मॉल लेटर का यूज किए हैं। क्लियर है ना। और ये एक टी लाइन है, ये एक टी लाइन है बालक, ये जो टी लाइन है ये वाला, इसको हम लोग ट्रांसवर्सल बोलेंगे। क्यों बोलेंगे? क्योंकि देखो ये दो स्ट्रेट लाइन को, दो स्ट्रेट लाइन को बालक ये दो अलग अलग पॉइंट पर, दो अलग अलग पॉइंट पर बालक क्या कर रहा है, कट कर रहा है।
है ना, दो अलग अलग पॉइंट पर क्या कर रहा है बालक, कट कर रहा है, इसीलिए हम लोग इसको ट्रांसवर्सल बोल देंगे। और ये दो स्ट्रेट लाइन है। यहाँ गौर करने वाला बात है कि ये दोनों स्ट्रेट लाइन बालक पैरेलल है, है ना, क्योंकि इसको इधर से प्रोड्यूस कर दे दोनों को या इधर से प्रोड्यूस कर दे, ये कहीं मिलने वाला नहीं है, है ना। पैरेलल लाइन में तुम ये ऐसे भी देख सकते हो, हम बताए थे यूक्लिड डिवीजन, यूक्लिड ज्योमेट्री में कि बालक इसके बीच का जो डिस्टेंस है ना, ये हर जगह सेम होता है, है ना। इसके बीच का डिस्टेंस बालक हर जगह सेम होता है। तुम यहाँ देख लो, यहाँ देख लो, यहाँ देख लो, हर जगह सेम रहेगा इस पूरे लाइन के थ्रू। क्लियर है? इसको हम लोग ट्रांसवर्सल बोल, बोल देंगे। बात ये है कि ट्रांसवर्सल का जो शकल है वो कैसा कैसा हो सकता है। बुक में इस शकल का ट्रांसवर्सल से तुम्हें समझाया गया है, है ना। जब इस शकल का ट्रांसवर्सल आता है बालक, तो गौर करने वाला बात है, नोटिस करने वाला बात है, यहाँ पर एंगल बनता है। और कितना एंगल बनता है देखोगे, यहाँ पर बाबू एंगल बनेगा और कितना एंगल बनेगा देखो, पहला एंगल, दूसरा एंगल, तीसरा एंगल, चौथा एंगल, फिफ्थ एंगल बालक, सिक्स्थ एंगल, सेवन एंगल और एट एंगल, यानी कि टोटल यहाँ पर एट एंगल बन रहा है। अगर ट्रांसवर्सल का शकल ऐसा हो तो, ट्रांसवर्सल का शकल समझ रहे हो ना, ट्रांसवर्सल का शकल अगर ऐसा हो तो इस तरीके से बाबू आठ एंगल का यहाँ पर क्रिएशन हो रहा है। ट्रांसवर्सल का और भी शकल हो सकता है, कैसे अभी हम लोग देखेंगे बाबू, अभी हम लोग देखेंगे। जैसे देखो, देखो बालक, जैसे इस तरीके से एक पैरेलल लाइन है और यहाँ ये एक पैरेलल लाइन है बालक, दो पैरेलल लाइन है, और इस तरीके से अगर एक लाइन ड्रॉ कर ले तो ये ट्रांसवर्सल हो गया, है ना, ये ट्रांसवर्सल हो गया। अभी अभी ये देखे थे, देखो ये ट्रांसवर्सल बाबू ऐसे भी हो सकता है, देखो ट्रांसवर्सल ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, है ना। ये भी तो कट किया, ये भी तो कट किया, एक इस पॉइंट पर देखो, एक इस पॉइंट पर कट कर दिया और एक इस पॉइंट पर कट कर दिया। ट्रांसवर्सल का शकल ऐसा भी हो सकता है बालक। अगर ऐसा शकल वाला ट्रांसवर्सल आ जाए तो कितना एंगल बन रहा है, ध्यान से देखो। इंटरनल एंगल कितना बन रहा है बालक, देखो ध्यान से, एक ये वाला एंगल बन रहा है, एक ये वाला एंगल बन रहा है, है ना, एक बालक ये एंगल बन रहा है ड्यू टू ट्रांसवर्सल और एक बालक ये वाला एंगल बन रहा है। ये चार एंगल ड्यू टू ट्रांसवर्सल बन रहा है। यहाँ देखो तुम, यहाँ पर एट एंगल बना था जब ट्रांसवर्सल का शकल कुछ ऐसा था, मतलब दोनों को कट करते हुए बाहर भी निकला था तो यहाँ आठ एंगल बना था और दोनों को बस टच किया था। देखो कट, ऐसे भी कट बोल देंगे इसको भी बालक, ट्रांसवर्सल बोलेंगे, इसको भी बोलेंगे कि ये कट कर रहा है, एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट पर, तो यहाँ चार एंगल बन रहा है। और शकल हो सकता है देखो, और इसका ट्रांसवर्सल का बाबू और शकल हो सकता है, देखो देखो ऐसे भी देखो ऐसे भी शकल हो सकता है इसका, ऐसे भी, ये थोड़ा सा टेढ़ा था, ये थोड़ा सा बाबू टेढ़ा था, यहाँ पर टेढ़ा नहीं है, एकदम सीधा है, इसको भी ट्रांसफर, ट्रांसवर्सल बोलेंगे। और यहाँ पर भी देखो चार एंगल बन रहा है, एक दो तीन चार। एक और इसका शकल हो सकता है ट्रांसवर्सल का। देखो एक ट्रांसवर्सल का शकल देखो, इस लाइन को थोड़ा सा और प्रोड्यूस कर लेते हैं, है ना, थोड़ा सा और प्रोड्यूस कर लेते हैं और इसको ऐसे कॉर्नर टू कॉर्नर मिला दें। देखो बालक, कॉर्नर टू कॉर्नर मिला दे तो ये भी एक ट्रांसवर्सल है। देखो ये भी टच कर रहा है, ये भी बालक यहाँ पर, यहाँ पर टच बोल लो या कट बोल लो, है ना। यहाँ पर कितना एंगल बन रहा है, यहाँ पर मात्र दो एंगल बन रहा है ड्यू टू ट्रांसवर्सल। यहाँ पर बाबू बस दो एंगल बन रहा है, एक एंगल ये, एक एंगल ये। बात समझ रहे हो ना। इस शकल का इतने तरीके का ट्रांसवर्सल हो सकता है, और भी हो सकता है, देखोगे और भी बाबू हो सकता है। देखो ध्यान से, यहां पर देखना, यहां से लेकर के, यहां से लेकर के इसको डायरेक्टली ज्वाइन कर लिया जाए, ये जेड के शकल का। यहां पर देखो दो पैरेलल लाइन, दो पैरेलल लाइन और दोनों पैरेलल लाइन मतलब स्ट्रेट लाइन, दोनों स्ट्रेट लाइन को एक लाइन इस तरीके से कट करता है, इस तरीके से, ये भी ट्रांसवर्सल है। ये वाला जो लाइन देख रहे हो ना, ये भी ट्रांसवर्सल है। यहाँ कितना एंगल बन रहा है देखो, नोटिस करो, यहाँ पर, यहाँ पर बालक ड्यू टू ट्रांसवर्सल एक ये वाला एंगल बन रहा है और एक ये वाला एंगल बन रहा है, दो एंगल बन रहा है। अगर ऐसे शकल का आ जाए बाबू तो दो एंगल बन रहा है। मतलब कहने का मतलब ये है कि ट्रांसवर्सल का शकल जो है ना बालक, वो अलग अलग तरीके का हो सकता है। एक हम लोग बनाते हैं बालक, रेक्टेंगल बनाते हैं, देखो ध्यान से सुनना, एक हम लोग रेक्टेंगल बनाते हैं या हम पैरेललोग्राम बना लेते हैं, ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। इस तरीके से बाबू एक पैरेललोग्राम है, है ना, इस तरीके से एक पैरेललोग्राम है। अब देखो इस पैरेललोग्राम को तुम नोटिस करो, इसको नोटिस करो, ये वाला लाइन जो है, ये वाला जो लाइन है इसके पैरेलल है, ये वाला लाइन इसके पैरेलल है। देखो ये दोनों पैरेलल दिख रहा है और इस तरीके से एक लाइन इन दोनों लाइन को कट कर रहा है। देखो ये वाला लाइन कट कर रहा है तो ये ट्रांसवर्सल हो जाएगा, ये ट्रांसवर्सल हो जाएगा, है ना, ये ट्रांसवर्सल हो जाएगा। उसी तरीके से देखो ये भी एक ट्रांसवर्सल हो जाएगा क्योंकि ये लाइन ये लाइन पैरेलल है और ये इसको कट कर रहा है लाइन, ये भी ट्रांसवर्सल हो जाएगा। अगर हम लोग गौर करें तो ये लाइन और ये ये भी पैरेलल है दोनों को। देखो नोटिस करो, ये दोनों भी पैरेलल है, ये दोनों भी पैरेलल है। अगर ये दोनों पैरेलल है और इसको हम कट करते हुए देख रहे हैं तो ये भी बालक ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है, ये भी ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है। अगर ये दोनों पैरेलल इसको देखें तो ये दोनों लाइन को कट कर रहा है, ये भी ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है। उसी तरीके से ये वाला भी लाइन जो है वो ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है। तो ट्रांसवर्सल अलग अलग टाइप का हो सकता है। बुक में केवल तुमको ये वाला फिगर दिया हुआ है, बुक में तुमको समझने के लिए केवल ये वाला फिगर दिया हुआ है और इसी के थ्रू हम लोग समझेंगे। लेकिन क्वेश्चन बनाते समय अलग अलग रूप में ट्रांसवर्सल तुमको दिखेगा तो घबराना नहीं है।
बात क्लियर है? अब आते हैं, ध्यान से सुनना, कुछ हम इंपॉर्टेंट बात लिख रहे हैं, उसके बाद इसको हम लोग प्रूफ करेंगे, है ना। कुछ इंपॉर्टेंट बात लिख लें, इसके बाद बाबू हम ये सब जो है ना वो प्रूफ करेंगे। ध्यान से सुनना, रिजल्ट ऑन पैरेलल लाइन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ध्यान से समझना। सबसे पहले हम लोग समझते हैं ना कि इस तरीके से अगर कट करता है दो पैरेलल लाइन को एक ट्रांसवर्सल, तो किस एंगल को क्या बोलते हैं, ध्यान से समझना। सबसे पहले देखो, देखो सबसे पहले एंगल वन जो है, एंगल वन ये थ्री के इक्वल होगा, ये बाबू थ्री के इक्वल होगा। कैसे इक्वल होगा, हम लोग ऑलरेडी पढ़ चु-, पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में वाला कि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, है ना। ये इसके ठीक वर्टेक्स के अपोजिट है, देखो वर्टेक्स के ठीक अपोजिट है, यानी ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है। उसी तरीके से एंगल टू जो है ना, एंगल फोर के इक्वल होगा, एंगल टू एंगल फोर के इक्वल होगा, ये भी वर्टिकली अपोजिट एंगल के थ्रू। उसी तरीके से देखो बाबू सिक्स एट के इक्वल होगा, है ना। ये सारा अगर रिलेशन तुमको याद रहे ना बालक, तो मैथ्स में और खास तौर से ज्योमेट्री पोर्शन में शहंशाह बन जाओगे। ये तुमको याद होना ही चाहिए, ये तुमको इसका रिलेशन एकदम माइंड में अच्छे से होना चाहिए, तो तुम ज्योमेट्री में जल्दी जल्दी अपना माइंड चला पाओगे, है ना। तो ध्यान से देखना, सिक्स एट के इक्वल वर्टिकली अपोजिट एंगल है ना, और फाइव जो है ना ये उसी तरीके से बाबू सेवन के इक्वल, और ये सबके लिए एक ही रीजन है V O A। V O A का मतलब क्या है बालक, vertically opposite angles are equal, और वर्टिकली अपोजिट एंगल आर कैसे इक्वल, ये हम लोग ऑलरेडी प्रूफ पिछले वीडियो में बालक देख लिए हैं, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये वाला क्या है, इंपॉर्टेंट बात है, है ना, ये इंपॉर्टेंट बात है। सारा पैरेलल लाइन का कॉन्सेप्ट बालक हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, एक एक बात को समझेंगे। ये बात तुम समझ गए क्या? ये बात तो पहले का बात था, इजीली तुम समझ पाए होगे, है ना। अब इसी तरीके से देखो, इसी तरीके से एक और रिलेशन लिख रहे हैं। सबसे पहले एक बात समझो, ध्यान से समझना। ये दो लाइन है, ये दो लाइन है बालक, पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है। ये दोनों के अंदर वाला जो एंगल्स है ना, दोनों लाइन के अंदर वाला एंगल है, उसको हम लोग इंटीरियर एंगल के नाम से जानते हैं। किस नाम से? इंटीरियर एंगल के नाम से। मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एंगल थ्री, एंगल फोर, एंगल सिक्स, एंगल फाइव, ये चारों जो है ना, ये क्या है बालक, इंटीरियर एंगल है। ये चारों इंटीरियर एंगल है क्योंकि पैरेलल लाइन के अंदर बन रहा है। लेकिन इंटीरियर एंगल तो है, इसमें कुछ एंगल खास इंटीरियर एंगल है, कुछ एंगल इसमें, इस चारों में खास इंटीरियर एंगल है। खास इंटीरियर एंगल के बीच में कुछ रिलेशन है जिसको अभी देख लेते हैं, फिर हम लोग आज ही प्रूफ भी कर लेंगे। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना हम जो बोल रहे हैं। हम ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर बाबू एंगल थ्री जो है ना, ये इक्वल होगा एंगल फाइव के।
ये थ्री जो है ना इस एंगल के इक्वल होगा, ये वाला जो एंगल है इस एंगल के बाबू इक्वल होगा, इक्वल होगा। दोनों को बोलेंगे क्या, ये दोनों एंगल को बोलेंगे कि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। पहले क्या बोलेंगे कि थ्री और फाइव अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। क्या बोलेंगे, गुनगुनाओ इसको, थ्री और फाइव अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है और दोनों में रिलेशन ये है कि ये दोनों हमेशा इक्वल होता है। इंटीरियर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि पैरेलल लाइन के अंदर है। अल्टरनेट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि देखो अल्ली पल्ली है, देखो ये लाइन है, एक लाइन के उस साइड है तो दूसरा लाइन के इस साइड है, इसलिए इसको अल्टरनेट बोल रहे हैं। तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। अगर तुम घूर घूर कर देखोगे तो एक और अल्टरनेट इंटीरियर तुमको दिख रहा है यहाँ पर बालक, सिक्स जो है ना ये फोर के अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, सिक्स जो है ना और फोर जो है ना ये दोनों भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। और हम बोले कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जो है वो हमेशा इक्वल होता है, डेट्स वाई ये बालक इक्वल हो जाएगा। प्रूफ देखेंगे इसका, घबराना नहीं है, आज ही देखेंगे कि इक्वल कैसे होता है, वो भी हम लोग समझेंगे। अभी फिलहाल इतना ही समझना है कि थ्री और फाइव को हम लोग अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलेंगे, फोर और सिक्स को अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलेंगे, और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल में रिलेशन यही है कि वो दोनों इक्वल होता है। जस्ट लाइक वी ओ ए यानी वर्टिकली अपोजिट एंगल जिस तरीके से इक्वल होता है उसी तरीके से अल्टरनेट इंटीरियर एंगल भी इक्वल होता है, है ना। इसको हम लोग शॉर्ट में यहाँ लिख ले बालक, ये दोनों में रिलेशन है अल्टरनेट इंटीरियर, है ना, और एंगल, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, ये भी बाबू बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, है ना, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना इसका। अब आते हैं एक और इंटीरियर एंगल के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। देखो बालक, एक ही साइड, देखो अल्टरनेट क्यों लगा, क्योंकि ये एक लाइन के अल्ली पल्ली था। देखो एक लाइन के इस साइड एक था तो दूसरा इस साइड था, तो अल्टरनेट इंटीरियर बोल दिए। अगर एक ही साइड वाला दोनों एंगल के बारे में बोले, जैसे एंगल फोर और एंगल फाइव, तो सबसे पहले देखो कि रिलेशन बाद में देखेंगे कि दोनों में क्या रिलेशन है। पहले ये समझो कि ये दोनों को बोलेंगे क्या। ये दोनों को बालक बोलेंगे कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल। कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार इंटीरियर एंगल, है ना। इंटीरियर इसलिए क्योंकि दोनों पैरेलल लाइन के बीच में है, और इसको बोलेंगे कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल। क्या बोलेंगे बालक, कॉन्जिक्यूटिव, कॉन्जिक्यूटिव, है ना, इंटीरियर, I N T short में लिख दे रहे हैं interior angle, consecutive interior angle इसको बोलेंगे। फोर और फाइव को ट्रांसवर्सल के एक ही साइड जो दो एंगल है दोनों को हम लोग बोलेंगे, इंटीरियर भी होना चाहिए, ट्रांसवर्सल के एक ही साइड दोनों एंगल जो इंटीरियर मतलब कि पैरेलल लाइन के अंदर होना चाहिए, दोनों को बोलेंगे कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल। उसी तरीके से एक और तुमको कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल दिख रहा होगा, अगर घूर कर देखो तो बाबू ये थ्री और सिक्स ये दोनों भी एंगल थ्री और बालक एंगल सिक्स ये दोनों भी क्या है, कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल है। इसको थोड़ा सा इधर लाते हैं, अब दोनों में रिलेशन समझा जाए, है ना। दोनों में बालक हम लोग क्या समझेंगे, रिलेशन समझेंगे। दोनों में रिलेशन ये है बालक कि ये दोनों का जो सम है ना हमेशा 180 डिग्री होता है। मजा आ गया। देखो प्लस और प्लस दोनों का सम, मतलब कि कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का जो सम है, कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का जो सम है बाबू वो कितना होता है 180 डिग्री। इसको भी हम लोग आज प्रूफ करेंगे, मजा आ जाएगा। इसको भी आज हम लोग प्रूफ करेंगे। और क्वेश्चन जब करेंगे तो यार ये सब तुम अच्छे से समझ जाओगे और फिर जब क्वेश्चंस करना स्टार्ट करोगे मजा आ जाता है। क्वेश्चंस बनाने में तो यार मजा आ जाता है इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। हम जब इसको स्टार्टिंग में पढ़े थे तो नशा टाइप हो गया था इसके क्वेश्चन को बनाने में, खूब मजा आ रहा था, है ना, खूब मजा आ रहा था। ग्यारह ग्यारह बजे तक रात को हम इसका क्वेश्चन बालक सॉल्व करते रहते थे, डिफरेंट बुक से, टीचर से मांगते रहते थे इसका क्वेश्चन, है ना। तो ये बड़ा मस्त होता है, बड़ा मजेदार होता है, बस शर्ते तुम क्या करो बारीकी से इसको बाबू पढ़ लो, है ना। तो ये भी तुम बात समझ गए, बन जा भैया बन जा, का है तू देखा, ठीक है ना। तो ये तीन बात हम लोग देख लिए। एक और इंपॉर्टेंट बात बस देख लिया जाए और उसके बाद हम लोग प्रूफ की ओर निकल पड़ते हैं। ध्यान से सुनना, यहां तक तो बात क्लियर है। एक और बात यह है बालक कि ये जो एंगल है ना, ये वन और ये फाइव, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना हम क्या बोल रहे हैं, ये वन और ये फाइव, ये टू और ये सिक्स, ये टू और ये सिक्स, हम लिखते चल रहे हैं। देखो तुम नोटिस करते चलना, वन जो है और फाइव जो है, है ना। उसके बाद हम बोल रहे हैं कि टू जो है, टू और सिक्स, टू और सिक्स, हम क्या बोल रहे हैं कि थ्री और सेवन, एंगल थ्री और एंगल सेवन, है ना। और एंगल थ्री और सेवन हो गया, एंगल फोर और एंगल एट, एंगल फोर और एंगल एट। ध्यान से सुनो, हम क्या बोल रहे हैं, एंगल वन और एंगल फाइव, समझ गए। फिर हम बोल रहे हैं एंगल टू और एंगल सिक्स, है ना। फिर हम क्या बोल दिए तुमको कि एंगल थ्री और एंगल सेवन, ये भी बोल दिए। और इसके बाद बोल दिए एंगल एट और एंगल फोर। ये एंगल के पेयर को बालक हम लोग बोलते हैं corresponding angle. क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं बालक, corresponding angle, है ना, corresponding एंगल्स। इसको बालक हम लोग बोलेंगे corresponding angle. और corresponding angle में बालक रिलेशन ये है कि ये हमेशा इक्वल होता है, है ना। corresponding angle क्या होता है बालक, इक्वल होता है। ध्यान से देखो, ये इसके इक्वल, ये इसके इक्वल, ये इसके इक्वल, ये इसके इक्वल, मतलब कि एंगल वन का जो मेजर होगा एग्जैक्टली एंगल फाइव का उतना ही होना चाहिए। एंगल टू का जो मेजर होगा एग्जैक्टली एंगल सिक्स, सिक्स का मेजर उतना ही होना चाहिए, है ना। एंगल थ्री का जो मेजर है एग्जैक्टली एंगल सेवन के बराबर होना चाहिए। उसी तरीके से एंगल फोर का जो मेजर है एग्जैक्टली एंगल एट के बराबर होना चाहिए, because corresponding angle measures are equal, है ना। इसमें क्या रिलेशन है बालक कि ये सबसे पहले तो ये corresponding angle है और corresponding angle का जो मेजर है बालक वो इक्वल होता है। इतना बात बस अगर तुम जान गए लाइंस एंड एंगल्स में, इसको दिमाग में सेट कर लिया अच्छे से, तो फिर यार ज्योमेट्री में मजा आने वाला है, बस इतना बात। अब इसके प्रूफ की ओर चलते हैं, इसका प्रूफ देखते हैं बालक, ध्यान से देखोगे, ध्यान से देखोगे, हम इसका प्रूफ बताने वाले हैं। देखो ध्यान से सुनो, ये बालक क्या है, ये क्या है हमको बताओ। ये एक लाइन है और ये एक लाइन है, ये दोनों बालक पैरेलल लाइन है, है ना, ये दोनों पैरेलल लाइन है। इसमें इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर दे तो ये ट्रांसवर्सल है, है ना। हम अभी प्रूफ कर रहे हैं कि corresponding angle का जो सम है ना वो 180 डिग्री होता है, हम ये प्रूफ कर रहे हैं। Corresponding angle, sorry, consecutive interior angle का जो सम है, कॉन्सेक्यूटिव इंटीरियर एंगल का जो सम है, कॉन्सेक्यूटिव इंटीरियर एंगल मतलब अलग, ये दोनों 4 और 5 consecutive interior angle, consecutive interior angle, 3 और 6, इसका सम 180 डिग्री कैसे होता है इसको प्रूफ कर लिया जाए, है ना। इसको हम प्रूफ कर रहे हैं। इसको कैसे प्रूफ किया जाए, पहले नेमिंग कर लिया जाए। मान लो हम इसको एंगल 1 बोल दिए, इसको बाबू एंगल 2 बोल दिए, है ना। दिख रहा है ना अच्छे से, ये कलर अच्छे से दिख रहा है ना। रुक जाओ बालक, थोड़ा सा और तुमको क्लियर दिखे इसलिए वाइट ले लेते हैं। ये जो है ना एंगल 1 है और ये बालक एंगल 2 है, लेट किया जाए ये एंगल 3 है और ये एंगल 4 है। तो मेरा गोल क्या है, मेरा गोल है बालक प्रूफ करना। क्या प्रूफ करना, यहाँ पर बालक गिवन में है कि एल और एम पैरेलल है और टी एक ट्रांसवर्सल है, और हमको टू प्रूफ ये कर देना है कि एंगल 1 प्लस एंगल 2 इज इक्वल टू 180 डिग्री, है ना। और क्या प्रूफ कर देना है, एंगल 4 प्लस एंगल 3 इज इक्वल टू 180 डिग्री। हम एक प्रूफ करेंगे, दूसरा तुम प्रूफ करोगे। हम इन दोनों में से कोई एक प्रूफ कर देते हैं, उसी तरीके से दूसरा वाला आराम से तुम कर लोगे, है ना। तो एक हम करते हैं बालक, ध्यान से सुनना। एक बात बताओ, इसको ऑब्जर्व करो, यहां पर एंगल 1 प्लस एंगल 4 बाबू कितना होता है, एंगल 1 प्लस एंगल 4 कितना होता है बोलो। अगर पिछला वीडियो देखो ज्योमेट्री बेसिक का तो तुम जरूर इसको बता दोगे बालक, ये 180 डिग्री होता है और रीजन में तुम डाल दोगे लीनियर पेयर। अगर पिछला वीडियो देखे हो ना तो ये तुम अच्छे से समझ जाओगे, क्योंकि इसका हम लोग प्रूफ देखे थे कि 1 और 4 180 डिग्री कैसे होता है, मतलब दोनों का सम 180 डिग्री कैसे होता है। तो ये बालक लीनियर पेयर है। उसी तरीके से, उसी तरीके से बालक ध्यान से सुनना, एक और हम लोगों के पास रिलेशन है यहाँ पर, नोटिस करो इस बात को, है ना। एक और रिलेशन है कि एंगल 4 जो है ना एंगल 2 के बराबर होता है। क्यों भैया? क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये है, शॉर्ट में लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। हम क्या बोले कि 1 प्लस 4 180 डिग्री है और 4 जो है ना ये 2 के बराबर होता है। अभी अभी तो देखे, अभी अभी तो देखे कि जो 4 है बालक, ये जो 4 है, ये जो है 3, यहाँ पर 3 है वो बात है ना, यहाँ पर जो 3 है वो 5 के बराबर, ये दोनों आपस में इक्वल होता है। अभी अभी देखे थे, मतलब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये दोनों आपस में इक्वल होता है, अभी देखे थे। एक बात बताओ कि 4 जो है ये 2 के बराबर है, 4 जो है ये 2 के बराबर है, इसको लेट कर लिया जाए इक्वेशन 1। इक्वेशन 1 में ये एक इक्वेशन है, ये वाला एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन में फोर के बराबर जो टू है, अगर हम टू को पुट कर दें, है ना, अगर हम टू को पुट कर दें, देखो यहाँ पर पुटिंग हम लिख रहे हैं, putting value of angle four is equal to angle two in equation one, in equation one, equation one में हम पुट कर दिए, इक्वेशन वन में फोर के प्लेस पर टू पुट कर दिए। क्यों कर दिए? क्योंकि दोनों इक्वल है, दोनों इक्वल है, कर सकते हैं ऐसा, है ना। फोर के बराबर टू है तो फोर के प्लेस पर टू लिखा जा सकता है। तो ये क्या बन गया, angle one plus angle two is equal to बाबू वन एटी डिग्री, है ना। बना कि नहीं बना? इक्वेशन वन में हम क्या बोले कि इक्वेशन वन में ध्यान से सुनना, इक्वेशन वन में अच्छे से क्लियरली दिख रहा है ना तुमको, अच्छे से बालक क्लियरली तो दिख ही रहा है। चलो जी, हाँ जी, देखो हम क्या बोले कि one plus two one eighty degree हो गया, मतलब फोर जो है ना, फोर जो है ये टू के बराबर है, तो फोर के प्लेस पर हम लोग इजीली टू लिख सकते हैं। और यहाँ से हमको क्या मिल गया, one plus two is equal to one eighty degree, ये तो गजबे हो गया। One plus two is equal to वाला कितना, one plus angle two is equal to कितना, वन एटी डिग्री। यही हमको प्रूफ करना था और ये वाला लीनियर पेयर के कॉन्सेप्ट से यूज करके हम लोग वाला इसको इजीली प्रूफ कर दिए। अब उसी तरीके से four plus three is equal to one eighty proof करना हो, फोर प्लस थ्री, तो हम क्या बोले कि देखो four plus one is equal to कर ही देते हैं, देखो जल्दी, फोर, देखो four plus angle one is equal to one eighty degree linear pair, ये दोनों का सम वन एटी डिग्री। और हम क्या बोल रहे हैं कि एंगल वन जो है ना एंगल थ्री के बराबर है, एंगल वन जो है एंगल थ्री के बराबर है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो बालक वन के प्लेस पर थ्री को तो पुट किया ही जा सकता है, है ना, वन के प्लेस पर यहाँ पर थ्री को पुट किया जा सकता है क्योंकि दोनों इक्वल है। तो angle four plus angle three is equal to कितना हो जाएगा, वन एटी डिग्री। ये बात तुमको ध्यान रखना है, समझ गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो बालक, हम लोग एक बात प्रूफ कर दिए कि कॉन्सेक्यूटिव इंटीरियर एंगल का जो सम है ना, ये वाला क्या है, वन एटी डिग्री है ना, one eighty degree consecutive interior angle का सम है। ये बात हम लोग प्रूफ कर दिए। अब हम लोग प्रूफ कर दे रहे हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, है ना। नेमिंग कुछ उसी टाइप से कर लिया जाए। देखो वन था, टू था, थ्री था, फोर था, फिफ्थ था, सिक्स था, सेवन था और एट था, इस तरीके से। अब मेरा गोल क्या है, अब मेरा गोल है बाबू कि प्रूफ कर देना है। क्या प्रूफ कर देना भैया कि थ्री जो है ना ये फाइव के बराबर है, ये एंगल दोनों बराबर है, है ना। एक दूसरे रिलेशन का यूज करके ईच एंड एवरी को हम लोग आराम से प्रूफ कर सकते हैं। देखो ध्यान से, और एक बात प्रूफ कर देना है कि एंगल फोर जो है, एंगल फोर जो है एंगल सिक्स के बराबर है, है ना। इसी को ना अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलेंगे। ये बात प्रूफ करना है, बिल्कुल उसी तरीके से कर सकते हैं। तुम एक बार इसको ट्राई कर लो, हम चाहेंगे कि वीडियो को रोक करके ट्राई कर लो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ध्यान से देखो बालक, angle three plus angle four one eighty degree. क्यों भैया? लीनियर पेयर। क्या लिखोगे? थ्री प्लस फोर का वैल्यू वन एटी डिग्री, क्या लिख दोगे? लीनियर पेयर लिख दोगे, है ना। लिख ही देते हैं लीनियर पेयर। चलो जी, और फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा बालक? फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा? वन एटी डिग्री। का है भैया? ई का है वन एटी हो गया हो। तो ये है कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल। क्या है? Consecutive interior angle, consecutive interior angle. बात क्लियर है ना? अच्छे से बात क्लियर होना चाहिए। इसको इक्वेशन वन मान लो, इसको इक्वेशन बाबू टू मान लो। नोटिस करो इक्वेशन वन और टू को ध्यान से समझना, हम जो बोल रहे हैं उसको एकदम करना ध्यान से, तभी समझ में आएगा। नोटिस करो इक्वेशन वन और टू को, थ्री प्लस फोर का वैल्यू वन एटी और फोर प्लस फाइव का भी वैल्यू वन एटी, इसका भी वैल्यू वन एटी, इसका भी वैल्यू वन एटी, मतलब जितना बाबू ये है उतना ही ये है, ये दोनों बराबर है। इस बात से एग्री कर रहे हो क्या? फिर से देखो, थ्री प्लस फोर का वैल्यू वन एटी, फोर प्लस फाइव का वैल्यू वन एटी, मतलब इसका क्या हुआ कि जितना इसका वैल्यू है, मतलब थ्री प्लस फोर का जितना वैल्यू उतना ही फोर प्लस फाइव का वैल्यू है, इसका भी वैल्यू वन एटी है। इसका मतलब ये और ये आपस में बाबू बराबर है, ये दोनों बराबर है। यहां से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये दोनों जो है वो बराबर है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, so from equation one and two, equation one and two से हम लोग बोल सकते हैं कि एंगल थ्री प्लस एंगल फोर ये बराबर है एंगल फोर प्लस एंगल फाइव के, क्योंकि इसका जितना वैल्यू उतना ही इसका वैल्यू है, तो दोनों बराबर है। बात क्लियर है ना? ये देखो बालक, फोर और फोर कैंसिल हो गया। कैसे कैंसिल हो गया? इधर प्लस में उस साइड जाएगा तो माइनस में, है ना, तो एंगल फोर माइनस एंगल फोर जीरो बन जाएगा, इसलिए इसको कैंसिल कर दिए, है ना, इसको कैंसिल कर दिए तो क्या बच गया तुम्हारे पास? एंगल थ्री जो है एंगल फाइव के इक्वल हो गया। ये तो गजबे हो गया। देखो तो थ्री जो है वो किसके इक्वल हो गया बालक? फाइव के इक्वल हो गया। Alternate interior angle are equal. तो इस तरीके से आराम से हम लोग प्रूफ कर सकते हैं। फोर और सिक्स को प्रूफ करना कि फोर जो है वो सिक्स के इक्वल है, तुम्हारा काम है। बात क्लियर है? अब एक और प्रूफ कर लेते हैं कि corresponding angle आर कैसे इक्वल, <laughs> corresponding angle आर कैसे इक्वल, इस बात को भी बालक हम लोग प्रूफ कर लेते हैं। देखा जाए आराम से हो जाएगा। corresponding angle किसको बोलेंगे? इसको और इसको। तो पहले नेमिंग कर लिया जाए, two three four five six seven eight. फिर से एक बार लिखते हैं, यहाँ पर कितना corresponding angle बन रहा है देख लिया जाए। यहाँ पर बालक गोल क्या है, टू प्रूफ, टू प्रूफ। देखो angle one is equal to angle five, इसका corresponding बाबू ये बन रहा है, हम पढ़ाए थे, है ना, पीछे हम लोग देखे थे कि वन का corresponding angle फाइव है, ये दोनों इक्वल होगा, है ना। उसके बाद एंगल टू जो है ना, एंगल टू जो है बालक ये एंगल सिक्स के इक्वल हो जाएगा, इसका corresponding बाबू ये बन रहा है, है ना। उसके बाद एंगल थ्री जो है ना ये इक्वल हो जाएगा एंगल सेवन के, एंगल सेवन के, और एंगल फोर जो है ये वाला ये एंगल एट के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि दोनों corresponding angle है। ये बात हम लोगों को प्रूफ करना है, हम इसमें से केवल एक करेंगे और बाकी बिल्कुल उसी तरीके से तुम कर सकते हो।
देखो बालक ध्यान से सुनना, हम क्या बोल रहे थे कि angle 1 plus angle 4, angle 4 is equal to 180 degree, इस बात को तुम डाइजेस्ट कर पाओगे क्या, बताना हमको। हम ये बात बोल रहे हैं बालक, देखो हम ये बात बोल रहे हैं, हम इसको इधर लाते हैं, हम यहाँ लाते हैं। देखो angle 1 plus angle 4 is equal to 180 degree, इस बात को तुम डाइजेस्ट कर पाओगे क्या? बिल्कुल कर पाओगे, क्योंकि देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये एक स्ट्रेट लाइन है और इस पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉप हो रहा है, तो ये दोनों एंगल बालक लीनियर पेयर है। स्ट्रेट लाइन पर सेम पॉइंट पर बना हुआ एंगल का सम 180 डिग्री होता है, इस बात को तुम समझ चुके होगे। तो 1 प्लस 4 का वैल्यू बालक 180 डिग्री होगा, ब्रैकेट में डालोगे लीनियर पेयर, लीनियर पेयर लिख दोगे। आगे angle 4 plus angle 5 is equal to 180 degree, इस बात को डाइजेस्ट कर लोगे क्या? 4 प्लस 5 180 डिग्री, अब तो करना पड़ेगा क्योंकि प्रूफ हो गया कि कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का, फिर से एक बार रिपीट करते हैं, दो लाइन पैरेलल एक ट्रांसवर्सल, तो ट्रांसवर्सल के सेम साइड वाला इंटीरियर एंगल, देखो ट्रांसवर्सल का सेम साइड वाला इंटीरियर एंगल को हम लोग कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल बोलते हैं और इसका सम 180 डिग्री होता है, है ना। तो इसको क्या लिख देंगे रीजन में, कॉन्जिक्यूटिव, सीओ से कॉन्जिक्यूटिव लिख दिए शॉर्ट में, और इंटीरियर एंगल है ना, interior angle, consecutive interior angle का सम वाला कितना, 180 डिग्री। अब देखो यहां से this is equation 1, this is equation 2, from equation 1 and 2, from equation 1 and 2, equation 1 और 2 से हम लोगों के पास है बालक कि 1 plus angle 4 is equal to angle 4 plus angle 5। क्यों भैया, अभी अभी तो समझे थे कि इसका भी वैल्यू 180 और इसका भी वैल्यू 180, तो दोनों आपस में बराबर है क्योंकि दोनों का वैल्यू 180 डिग्री है। अब ये 4 और 4 वाला कैंसिल हो गया तो angle 1 is equal to angle 5 आ गया, angle 1 is equal to angle 5 आ गया। So consecutive, sorry, so corresponding angles are equal. इस तरीके से हम लोग इसे प्रूफ कर सकते हैं। ये एक बात हम प्रूफ कर दिए, तुम ये तीनों बात बालक प्रूफ कर लेना, सेम प्रोसेस का यूज कर लेना। कमेंट करके बताना तुम कर पाए कि नहीं कर पाए। अगर नहीं कर पाए होगे तो हम अगले वीडियो पार्ट में कोशिश करेंगे उसे बताने का। बात क्लियर है? अब मजा आएगा। अब हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं डायरेक्ट। अब बालक हम लोग कहाँ आते हैं, डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा पहला question. First question is very easy. बोला ये गया है, देखो इसमें बोला ये गया है कि एक लाइन बाबू एल है और एक लाइन एम है और ये ट्रांसवर्सल है। बोला गया है कि एल पैरेलल एम है, यहाँ पर ये दोनों लाइन पैरेलल है। जब तक बोला ना जाए तब तक तुम पैरेलल नहीं समझना है। मैथ्स में कुछ भी लगने से नहीं होता है बाबू, मैथ्स में कुछ भी लगने से नहीं होता है कि लग रहा था कि पैरेलल है तो पैरेलल बोल दिए। जब तक क्वेश्चन में ना बोले कि पैरेलल है तब तक उसे पैरेलल कंसीडर नहीं करना है। लेकिन हम बोल दिए तुमको कि एल पैरेलल एम है।
बोला गया है कि एक एंगल जो है ना वो 120 डिग्री है, तो बाकी सारा एंगल बता दो। मतलब क्या बताना है तुमको, एंगल 1 बताना है, एंगल 2 बताना है, एंगल 3 बताना है, एंगल 4 बताना है, एंगल 5 बताना है, एंगल 6 बताना है, एंगल 7 बताना है। बताया जा सकता है क्या? बिल्कुल बताया जा सकता है। एक मालूम हो तो तुम सब बता सकते हो। क्या करके? बस ये बात ध्यान रख के। कौन सा बात? ये बात नहीं, ये बात, बस ये बात तुमको ध्यान में होना चाहिए। इसका नोट्स जरूर बनाओगे, बिल्कुल इसी तरीके से बनाओगे, है ना। प्रूफ तो समझ ही गए, लेकिन माइंड में हमेशा ये बात होना चाहिए, है ना। ये बात, ये बात, ये बात और ये बात, इतना से तुम सारा पैरेलल लाइन वाला क्वेश्चन वाला तुम डील कर लोगे, इजीली डील कर लोगे। तो चलो यार बताया जाए, बताया जाए इसका क्या वैल्यू होगा, है ना, इसका क्या वैल्यू होगा। देखो देखो ये और ये बालक दोनों का सम कितना होगा, ये दोनों का सम कितना होगा तुम बता दो हमको। ये दोनों का सम कितना होगा? ये दोनों बाबू लीनियर पेयर है तो दोनों का सम होगा 180। तो तुम लिखोगे angle 1 plus 120 degree is equal to 180 degree. भैया क्यों? क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन पर एक लाइन कट कर रहा है तो दो एंगल बन रहा है सेम पॉइंट पर, तो ये दोनों एंगल का सम 180 होता है। This is linear pair, this is linear pair, है ना। तो एंगल 1 प्लस एंगल 1 मतलब पहला angle plus 120 degree is equal to 180 degree, so angle 1 is equal to 180 degree minus 120 degree. इधर ये प्लस में इधर गया तो माइनस में, यानी कि कितना आ गया बाबू, 60 डिग्री आ गया। कितना आ गया, 60 डिग्री आ गया, है ना। 60 डिग्री यहां पर आ गया। एंगल 1 का वैल्यू 60 डिग्री बालक। क्या हम बोले एंगल 1 का वैल्यू 60 डिग्री। अरे क्या हुआ हो, है ना, 60 डिग्री। कोई दिक्कत? चलो आगे देखो, एंगल 2 का वैल्यू देखो बालक, एंगल 2 का वैल्यू देखो, ये वाला जो एंगल है ना, ये एंगल इसके इक्वल होगा। क्यों इक्वल होगा भैया? Vertically opposite angle are equal, है ना। 120 जो है एंगल 2 के बराबर होगा, so angle 2 is equal to 120 degree vertically opposite angle. ये कितना आ गया था? ये अपने पास 60 डिग्री आ गया था। एंगल 1 कितना आ गया था बालक? 60 डिग्री। अब बताओ 1 और 3 आपस में इक्वल है कि नहीं, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो 3 भी हो जाएगा बाबू 60 डिग्री। 3 भी कितना हो गया, 60 डिग्री। क्लियर है? ये देखो 120 तो ये भी 120, यानी कि एंगल 4 भी 120। सोचो कैसे, corresponding angle, ये एंगल इसके इक्वल अभी पिछले स्लाइड में ही तो प्रूफ किए थे, है ना। तो ये 120 तो ये भी 120। अच्छा ये 60 तो बाबू ये भी 60, corresponding angle are equal. कोई दिक्कत? एंगल 2 का मेजर कितना आया था, 120 डिग्री, ये 120 तो ये भी 120। अगर ये 120 यानी एंगल 2 120 तो एंगल 6 भी बालक 120, ये भी एंगल 120 है ना, एंगल 6 भी बालक 120। कैसे? ये एंगल और ये एंगल बालक corresponding angle है, ये दोनों एंगल corresponding angle है, दोनों एंगल। तो एंगल 2 का मेजर हम लोग 120 जान गए, तो एंगल 6 का मेजर उसके बराबर होगा, because corresponding angle are equal. उसी तरीके से उसी तरीके से एंगल सिक्स का वैल्यू 120, ठीक है। एंगल फाइव का वैल्यू कितना लाए थे बालक, 60 डिग्री। एंगल फाइव का वैल्यू 60 इसके चलते आया था, ये भी corresponding angle है, ठीक ना। अब बच गया एंगल सेवन का वैल्यू कैसे बताएं, तो देखो एंगल 360 है, एंगल 360 है तो एंगल सेवन को भी बाबू 60 होना पड़ेगा कि because three and seven both are corresponding angle, तो इसको होना पड़ेगा 60 डिग्री। यानी कि एक एंगल मालूम था और बाकी सारा एंगल बालक हम लोग इस तरीके से इजीली बता सकते हैं। कोई दिक्कत है जी? इस तरीके से हम लोग इजीली बालक बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला देखो। इस क्वेश्चन में बाबू बोला गया है कि वन और टू एंगल, देखो वन और टू दोनों एंगल का रेशियो दिया है, है ना, रेशियो दिया है, लेट कर लिया जाए, है ना, लेट कर लिया जाए बाबू, लेट कर लिया जाए कि एंगल वन जो है ना ये बालक टू एक्स है, रेशियो है ना, तो इसको टू एक्स लेट कर लेंगे, ऐसा मैथ बना ही होगे तुम। और एंगल टू जो है ना, इस ये थ्री है रेशियो में, तो इसको थ्री एक्स लेट कर लिया जाए, एंगल टू जो है ये थ्री एक्स है, है ना। अब बाकी सारा तुमको एंगल बताना है। हमको एक बात बता दो कि ये कितना आ गया, ये आ गया बालक टू एक्स, और ये वाला एंगल कितना आ गया, थ्री एक्स आ गया अकॉर्डिंग टू गिवन सिचुएशन, है ना, क्योंकि बोला था कि angle one ratio angle two is equal to two ratio three, तो ये एंगल वन टू एक्स हो गया, एंगल थ्री, एंगल टू जो है वो बालक थ्री एक्स हो गया। दोनों का सम 180 बिकॉज ऑफ लीनियर पेयर, है ना, एक स्ट्रेट लाइन पर सेम पॉइंट पर दो एंगल बन रहा है, दोनों का सम बालक 180। जो भी पिछला वीडियो नहीं देखा है बालक, एकदम सीक्वेंस में देखो ज्योमेट्री, BAISC GEOMETRY playlist को, तब पूरा क्लियर होगा और दिमाग में बैठते जाएगा और फिर तुम्हारा ज्योमेट्री जो है ना भन्नाट बनते जाएगा, मजा आएगा। फिर हम क्या बोल रहे थे कि we have angle one plus angle two is equal to 180 degree. अब रीजन डालते रहना, क्या रीजन डालोगे, लीनियर पेयर। तो हम यहाँ पर क्या लिख दें, एंगल वन का वैल्यू एग्जाम में जरूर लिखना, रीजन वगैरह लिखते चलना, नहीं तो मैडम नंबर काट सकती हैं। 180 डिग्री, एंगल वन के बदले टू एक्स लिख दिया, एंगल टू के बदले बालक थ्री एक्स लिख दिया। देखो ये फाइव एक्स हो गया इज इक्वल टू 180 डिग्री, है ना। तो एक्स का वैल्यू बाबू कितना आ गया, वन एटी बाई फाइव आ गया, है ना। इधर ये फाइव मल्टीप्लाई इधर गया तो डिवीजन में फाइव से बालक ये थ्री बार में फिफ्टीन और थ्री और जीरो थर्टी, यानी कि सिक्स बार में, है ना, फाइव सिक्स थर्टी, यानी कि एक्स का वैल्यू वाला कितना आ गया, एक्स का वैल्यू जो है, एक्स का वैल्यू आ गया थर्टी सिक्स। बताना क्या था तुमको, सारा एंगल बताना था, एक्स नहीं बताना था, सारा एंगल बताना था। एक्स यहाँ पर बालक थर्टी सिक्स आ गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री जीरो फाइव सिक्स जा, यानी कि ध्यान से सुनो, एक्स का वैल्यू थर्टी सिक्स आ गया, ध्यान से सुनना, पहला वाला एंगल कितना आ गया, पहला वाला एंगल, पहला वाला एंगल बालक था टू एक्स, है ना, पहला वाला एंगल था टू एक्स, यानी टू इंटू थर्टी सिक्स, एक्स का वैल्यू थर्टी सिक्स, यानी कि फर्स्ट एंगल, एंगल वन कितना आ गया, टू एक्स था ना, ये आ गया बालक टू इंटू थर्टी सिक्स, यानी कि seventy two, two into thirty six करोगे तो कितना सेवेंटी टू, ये वाला एंगल आ गया बालक सेवेंटी टू। अब एक एंगल मालूम चल गया तो बाकी एंगल तो तुम बता ही सकते हो, है ना। उसी तरीके से देखो ये सेवेंटी टू है ना, तो लीनियर पेयर का यूज कर लो, या एंगल टू कितना था, देखो एंगल टू कितना था, ये वाला एंगल, एंगल टू कितना था, थ्री एक्स था, यानी कि थ्री इंटू कितना बालक? 36, यानी कि आ जाएगा 108। तो इसका मेजरमेंट आ गया 108। ये 108 तो ये भी 108, ये 108 तो ये भी 108, ये देखो 72 तो ये भी 72 है ना, corresponding angle. ये 72 तो बालक ये भी 72 वर्टिकली अपोजिट एंगल। अब देखो ये 72 तो बालक ये भी 72 corresponding angle, ये 108 तो बालक ये भी 108। तो सारा एंगल तो हम लोग बता ही दिए, बात समझ गए? इजी होता है, कुछ इसमें खास नहीं है, बस शर्ते एक बार इसको अच्छे से ध्यान से दिमाग में बैठा लो, इस स्लाइड को अच्छे से लिख करके ध्यान में बैठा लो, तुम क्वेश्चन इजीली करने लगोगे, तुम क्वेश्चन जो है ना बालक उसको इजीली करने लगोगे। अब यहाँ से तुमको एक्स बताना है। क्वेश्चन में बोला है कि अगर एल जो लाइन है, ये एल लाइन है, ये एम लाइन है और ये टी ट्रांसवर्सल है, अगर एल पैरेलल एम है, ये दोनों लाइन आपस में अगर पैरेलल है, ग्रीन वाला जो तुमको दिख रहा है बालक, अगर ये पैरेलल है तो तुम एक्स बता दो। तो हम लोग जानते हैं बालक कि ये एंगल देखो, ये एंगल और ये एंगल corresponding angle होता है, और corresponding angle में रिलेशन होता है कि ये दोनों बालक एंगल इक्वल होता है, इसका मेजर इक्वल होता है। इसका मतलब ये हुआ कि थ्री एक्स माइनस ट्वेंटी जो है ना ये इक्वल हो गया टू एक्स प्लस टेन के, ये इक्वल हो गया है ना। क्लियर है बात? जैसे इक्वल हुआ, अब एक्स का वैल्यू बताना बच्चों का खेल हो गया। इस टू एक्स को इधर लाओगे तो ये माइनस में आ जाएगा, है ना, क्योंकि इधर प्लस में है तो इधर आएगा माइनस में। इस 20 को इस साइड लेकर के चलोगे, देखो पहले से यहाँ 10 था, 20 को इस साइड लेकर के चले तो प्लस 20 हो जाएगा क्योंकि इधर माइनस में था। यहाँ से बाबू एक्स आ गया, थ्री एक्स में से टू एक्स गया, एक्स आ गया और यहाँ से 40 आ गया, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया वाला 40, और एक्स ही तुमको फाइंड करना था। बहुत ही मजा आएगा अगर ये वाला पेजवा जो है ना तुम याद कर गया तो। ये वाला पेज कहाँ गया, ये वाला पेज जो है ना इसको अच्छे से अगर लर्न कर गए ना तो बहुत ही मजा आएगा इसके क्वेश्चन में। कोई दिक्कत? चलो जी नेक्स्ट, एक्स का वैल्यू कैसे बताओगे भैया? इसको थोड़ा सा इधर लाते हैं, है ना, इसको बाबू थोड़ा सा इधर लाते हैं। अब बताओ एक्स का वैल्यू कैसे बताओगे? बोला गया है कि अगर ए बी पैरेलल है सी डी के, देखो ध्यान से सुनना, ए बी जो है ना, ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है, यहां पर बालक सी डी है, ध्यान से सुनना, ए बी जो है ना, ए बी ये सी डी के पैरेलल है, और बी सी जो है, बी सी, अरे भैया थोड़ा उल्टा लिख दे लो, ध्यान से सुनना, यहां पर सी लिखो, यहां पर डी लिखो। अब क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, ध्यान से सुनो। ए बी पैरेलल बाबू सी डी, ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है और बी सी जो है ना ये ई डी के पैरेलल है। देखो बी सी जो है ना ये ई डी के पैरेलल है, यहाँ पर दो दो पैरेलल लाइन है, दो दो पेयर है पैरेलल लाइन का। तुमको बोला गया है ना कि एक्स बता दो अगर ये 75 डिग्री है तो।
<coughs> बहुत ही सिंपल है बाबू, बहुत ही सिंपल है। क्या करना है, ध्यान से सुनो, ध्यान से देखना इसको। ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है, ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है बोला गया है, ए बी सी डी के पैरेलल है, ये दोनों लाइन पैरेलल है। और अगर तुम ध्यान से देखोगे तो तुम्हारा दिल बोल उठेगा कि बाबू ये ट्रांसवर्सल है, ये ट्रांसवर्सल है। देखो ये और ये पैरेलल है और ये दोनों, दोनों पैरेलल लाइन यानी दोनों स्ट्रेट लाइन को ज्वाइन कर रहा है, कट कर रहा है, तो ये बीसी ट्रांसवर्सल होगा। नोटिस कर लो, है ना, नोटिस कर लो बालक, यहाँ पर बीसी जो है ना ये ट्रांसवर्सल की तरह है, ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है बीसी। अगर बीसी ट्रांसवर्सल है, ध्यान से सुनना, ये ऐसे है, ये ऐसे है और ये बीसी अगर ट्रांसवर्सल है तो क्या ये एंगल और ये एंगल अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ना हो गया बालक? ध्यान से देखो इस बात को, देखो फिगर हम यहां बना रहे हैं, ऐसे है, ऐसे है और ऐसे है, ये और ये लाइन पैरेलल है, तो बालक ध्यान से देखो तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये दोनों पैरेलल लाइन के अंदर का बात है और एक ट्रांसवर्सल के अल्ली पल्ली है। देखो ट्रांसवर्सल के एक इस साइड है तो दूसरा इस साइड है, अल्टरनेट साइड है, दूसरे साइड है, तो ये दोनों बालक अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया, है ना। थोड़ा प्रैक्टिस करोगे ये सब क्लियर होने लगेगा, एकदम ध्यान से देखते जाओ, समझ में आया ना। ये एंगल और ये एंगल बालक अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया क्योंकि ये दोनों पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये बालक एक्स है तो ये भी एक्स हो गया, ये एक्स था तो ये भी एक्स हो गया, कोई दिक्कत? अब देखो ध्यान से, बोला है कि बीसीईडी के पैरेलल है, बीसीईडी के पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल और ये एंगल बालक ट्रांसवर्सल के एक ही साइड है और इंटीरियर है। ध्यान से सुनना, ये पैरेलल है दोनों, ये ट्रांसवर्सल है, ट्रांसवर्सल के एक ही साइड है और ये दोनों इंटीरियर है, इंटीरियर एंगल और ट्रांसवर्सल के एक ही साइड है, तो उसको बालक हम लोग कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल बोलते हैं। और कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का सम बालक कितना होता है, 180 डिग्री। इन दोनों का सम हो जाएगा 180 degree because consecutive interior angle sum is equal to 180 degree. ये तो गजबे हो गया, अब तो क्लियर है। अब इस 75 को इधर भेज दो तो x is equal to 180 degree minus 75, यानी कि x is equal to बालक 105 आ जाएगा ना, 105 डिग्री। X का वैल्यू जो है ना इसको माइनस करोगे तो 10 से 5 गया 5 और ये नाइनटीन, अ, 17 हो गया, तो 7 से 7 0 और 1 बच गया, यानी कि 105 आ गया ये वाला एंगल x का वैल्यू। ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, बहुत ही आसान है, ध्यान से सुनो। यहाँ पर क्या बोला है, इस क्वेश्चन को भी हम थोड़ा सा साइड कर ले ताकि तुमको अच्छे से दिख जाए। देखो अभी साइड तो कर ले बू, बट एफ और डी जो है ना ई साइड ना होता है। चलो एफ डी को थोड़ा साइड में लिख लेते हैं, एफ है और डी है। ध्यान से सुनो, ए बी जो है ना, ए बी, ए बी जो है ये पैरेलल है सी डी के और ई एफ के भी, मतलब ए बी, ई एफ और सी डी ये तीनों आपस में बालक पैरेलल है, ये तीनों आपस में पैरेलल है, ए बी, ई एफ और सी डी।
एक्स का वैल्यू बता देना है। बहुत ही सिंपल। हम चाहेंगे कि वीडियो को रोक लो, पहले कोशिश करो, फिर इसका सॉल्यूशन देखो, मजा आएगा। तो हम क्या बोल रहे हैं कि भैया ध्यान से सुना, सीडी जो है ईएफ के पैरेलल है, सीडी जो है ईएफ के पैरेलल है, और इसी को अगर ध्यान से देखो बालक तो ये ट्रांसवर्सल की तरह यहाँ एक्ट कर रहा है। ये वाला जो लाइन है ना, ईसी जो है, ईसी को नोट करो, EC is transversal here, transversal here when EF parallel CD. EF और सीडी अगर पैरेलल है तो ईसी जो है ना ये ट्रांसवर्सल की तरह काम कर रहा है। दिल से अपना अगर पूछोगे ना तो ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों, ये दोनों बालक, ये एंगल और इस एंगल का बात किया जा रहा है, इसका बात, ये दोनों ना ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है। देखो ट्रांसवर्सल ईसी है, इसके सेम साइड में है और पैरेलल लाइन के अंदर है तो इंटीरियर है, पैरेलल लाइन के अंदर है ना, देखो पैरेलल लाइन के अंदर है, देखो पैरेलल लाइन के बाहर नहीं जा रहा, ये दोनों एंगल पैरेलल लाइन के अंदर है, दोनों पैरेलल लाइन के अंदर और ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है, तो ये दोनों बालक कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल हो गया। और कॉन्जिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री है ना। तो मान लो इसको हम कुछ भी मान लेते हैं, थोड़ा देर के लिए y मान ले रहे हैं, तो बालक y plus one thirty degree is equal to 180 degree consecutive interior angle. तो y is equal to बाबू 180 माइनस 130 यानी कि कितना हो गया 50। ये वाला एंगल जो है ना y का वैल्यू 50 आ गया, ये 130 ये 50। फिर एक बार अपने दिल से एक बात पूछ के देखो, तुम्हारा दिल जरूर बताएगा। ध्यान से सुनना, ये ए बी है और ये सी डी है। ए बी और सी डी में बाबू ये ट्रांसवर्सल की तरह काम कर रहा है क्या? कौन भैया? बी सी जो है, नोटिस करो यहां पर, नोटिस करो, हम क्या बोले, नोटिस करो कि बालक जो बीसी है ना, बीसी ये ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है, इज ट्रांसवर्सल। कब भैया? जब ए बी जो है ना ये पैरेलल है सी डी के, ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है, तो ये बालक ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है। अगर ये ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है तो बालक ये जो है और ये पूरा जो है, ध्यान से सुनना हम क्या बोल रहे हैं, ये जो है ये वाला और ये बालक जो पूरा है, ये देखो ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रहा है, तो ये पूरा और ये बालक इक्वल होगा बिकॉज ये दोनों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। कैसे समझा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल? देखो ये दोनों पैरेलल है, और दोनों पैरेलल लाइन के बीच ही में ये दोनों एंगल है। देखो दोनों पैरेलल लाइन के बीच ही में ये दोनों एंगल है, पैरेलल लाइन से बाहर नहीं जा रहा है, दोनों पैरेलल लाइन के बीच में ये एंगल है, इसीलिए पहले तो इसको इंटीरियर बोल देंगे। और ट्रांसवर्सल के अल्ली पल्ली है, ट्रांसवर्सल के एक एंगल इस साइड है तो ट्रांसवर्सल के दूसरा एंगल, ये वाला एंगल दूसरे साइड है। देखो ट्रांसवर्सल ये एंगल इस साइड, दूसरा एंगल इस साइड, इसको फिल करो। ट्रांसवर्सल के दोनों एक ही साइड था, ट्रांसवर्सल ये था, दोनों एक ही साइड था, तो कॉन्सेक्यूटिव इंटीरियर एंगल। और यहाँ पर ट्रांसवर्सल के अल्ली पल्ली है तो ये हो जाएगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का वैल्यू एकदम इक्वल होता है। डेट्स वाई हम लोग लिख सकते हैं वाला कि 70 is equal to X plus fifty. X plus fifty क्यों लिख दिए? क्योंकि पूरे एंगल का बात है, यहाँ से यहाँ तक एक्स और यहाँ से यहाँ तक 50 है ना, तो एक्स प्लस 50 हो गया जो कि बराबर हो जाएगा 70 का। तो बालक एक्स का वैल्यू आ जाएगा 70 माइनस 50, क्योंकि ये 50 इधर प्लस में इधर आया तो माइनस में 20 आ गया। कितना आ गया भैया? 20 आ गया। एक्स का वैल्यू जो है ना बालक वो आ गया 20। एक्स ही निकालना था। तो बालक आई होप ये सारा जो क्वेश्चन हुआ, ये सारा जो थ्योरम्स हुआ, ये सब बात तुमको अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। समझ में अगर आ रहा है वीडियो तो शेयर करो इसे अपने दोस्तों में, बताओ कि ज्योमेट्री स्ट्रांग कैसे होता है। बेसिक्स पहले क्लियर करना पड़ता है, बेसिक्स कहाँ तुमको ज़्यादा समझ में आ रहा है उन्हें बताओ, है ना, शेयर करो इसे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बात है कि पूरे ध्यान से पढ़ो और नोट्स बनाओ, इसका प्रैक्टिस करो। अब अपने अपने बुक से इसका क्वेश्चन बालक तुम लोग प्रैक्टिस करना। अगले वीडियो पार्ट में हम लोग इसी पर कुछ ओलंपियाड लेवल के क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं, यानी कि पैरेलल लाइन के ये जितना भी हम लोग आज हम लोग पार्ट पढ़े बालक, इसी पर हम लोग कुछ ओलंपियाड लेवल का क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे। तुमको मजा उस वीडियो में तभी आएगा जब ये जो पूरा हम लिखवाएं corresponding angle, ये सब जितना भी हम तुमको बात बताएं, ये सब अगर तुमको अच्छे से क्लियर है, इसका प्रूफ अच्छे से जानते हो, जितना भी क्वेश्चंस कराएं ये अगर तुम अच्छे से समझ गए हो, पूरे फोकस के साथ देखे हो और कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे, तो अगला वीडियो पार्ट तुमको पूरा मजा आएगा, एक एक बात उसमें समझ में आएगा। तो मिलते हैं बालक नेक्स्ट वीडियो में, बाय।